प्रिय विद्यार्थियों, आज हम अपराध नामक अवधारणा के बारे में अध्ययन करेंगे। अपराध एक ऐसी अवधारणा है, एक ऐसा संबोध है जिसमें व्यक्ति समाज द्वारा स्वीकृत नियमों और आदर्शों के विपरीत व्यवहार करते हैं। ऐसा व्यवहार, मनुष्यों का ऐसा व्यवहार जो समाज सम्मत न हो, समाज के जो नियम हैं, कानून कायदे हैं, जो मूल्य हैं, प्रथाएँ हैं, उनके विरुद्ध हो, तो ऐसा कृत्य अपराध की श्रेणी में रखा जाता है। अब हम सबसे पहले अपराध की समाजशास्त्रीय व्याख्या करेंगे। अपराध एक समाजशास्त्रीय अवधारणा भी है। उसके बाद हम इसकी कानूनी व्याख्या करेंगे, क्योंकि अपराध एक कानूनी अवधारणा भी है। तो सर्वप्रथम अपराध एक समाजशास्त्रीय अवधारणा है। सामाजिक एवं समाजशास्त्रीय दृष्टि से वे व्यवहार जो समाज विरोधी हैं, अपराध कहे जाते हैं। इलियट और मेरिल महोदय ने अपनी पुस्तक सोशल डिसऑर्गेनाइजेशन में कहा है कि समाज विरोधी व्यवहार जो कि समूह द्वारा स्वीकार किया जाता है, जिसके लिए समूह दंड निर्धारित करता है, अपराध के रूप में परिभाषित किया जाता है। ऐसा कृत्य जो समाज के विरोध में हो और उसके लिए समाज कुछ पनिशमेंट की व्यवस्था करता है, दंड की व्यवस्था करता है, दंड निर्धारित है, तो वह अपराध होता है। अब हम यहाँ पर मौरर महोदय के बारे में बात करेंगे। उन्होंने कहा है, ई आर मौरर, उनकी पुस्तक का नाम है disorganisation personal and social. Maurer महोदय ने कहा है कि अपराध को सामाजिक मानदंडों का उल्लंघन उल्लंघन मानते हैं। अपराध सामाजिक मानदंडों का उल्लंघन है, वायलेशन ऑफ सोशल नॉर्म्स। इन परिभाषाओं के आधार पर हम कह सकते हैं कि अपराध एक समाज विरोधी व्यवहार है या अपराध को समाज विरोधी व्यवहार के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। किसी व्यवहार को सामाजिक दृष्टि से अपराध ठहराने के लिए सदरलैंड ने तीन बातों का होना आवश्यक बताया है। कोई भी कृत्य अपराध की श्रेणी में कब रखा जाएगा, उसके लिए तीन तत्व आवश्यक होते हैं। पहला, एक मूल्य जिसे एक समूह या उसके किसी भाग द्वारा महत्वपूर्ण माना जाता हो। दूसरा, इस समूह में एक दूसरे भाग का होना जो कि उस मूल्य के अधिक या कम विरोध में हो और इस कारण उसके लिए घातक सिद्ध हो। तीसरा, सदरलैंड महोदय ने बताया कि एक सुस्पष्ट या उचित दंड व्यवस्था का होना जिसे कि उस मूल्य का आदर करने वाले मूल्यों का अनादर करने वालों पर लागू करना।
इस तरह से हम कह सकते हैं कि समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण से अपराध के निम्नांकित पक्ष हैं। जैसे अपराध मानवीय संबंधों में बाधा बाधा पैदा करता है, रुकावट पैदा करता है। अपराध का निर्धारण प्रचलित सामाजिक मूल्यों एवं आदर्शों के आधार पर होता है। वे कार्य जो सामाजिक मूल्य एवं आदर्शों को तोड़ते हैं, उन्हें अपराध समझते हैं। अपराध समाज व्यवस्था एवं एकता के लिए खतरनाक समझा जाता है। एकता में बाधक है। वह कार्य अपराध है जिसके प्रति सामाजिक प्रतिक्रिया हो, समाज द्वारा जिसके लिए विरोध प्रकट हो। अपराध के लिए समाज द्वारा दंड की व्यवस्था की जाती है, जिससे कि भविष्य में इस प्रकार के व्यवहार दोहराए नहीं जाएँ। अतः कुल मिलाकर अपराध वह है जो किसी व्यक्ति द्वारा समाज सम्मत मूल्यों, मानदंडों, आदर्शों, रीति रिवाजों के विरुद्ध किया जाता है। अब हम अपराध की कानूनी अवधारणा के बारे में चर्चा करेंगे। अपराध की समाजशास्त्रीय व्याख्या बहुत प्राचीन है। कानूनी दृष्टि से अपराध की व्याख्या बहुत देर बाद विकसित हुई है। इस व्याख्या के अनुसार वे सारे कार्य जो किसी समय विशेष में, किसी राज्य में, किसी देश में संविधान, अपराध संहिता या राज्य के नियमों के विपरीत घोषित किए गए हों, अपराध कहलाते हैं। मौरर महोदय ने कहा है कि अपराध वह कार्य है जिससे कानून का उल्लंघन होता है। जो नियम किसी देश ने बना रखे हैं, जो उसका संविधान है, जो उसके क्रिमिनल कोड हैं, उनके विरुद्ध कोई भी काम किया जाता है तो वह अपराध की श्रेणी में आता है। इसी तरह से सेठना ने कहा है कि अपराध वह कार्य या त्रुटि है जिसके लिए कानून दंड देता है। एम जे सेठना, इन्होंने कहा ऐसा काम जिसके लिए सरकार, जिसके लिए राज्य पनिशमेंट की व्यवस्था करता है, कड़े दंड की व्यवस्था करता है, वो अपराध की श्रेणी में रखा जाता है। सेठना की पुस्तक का नाम है सोसाइटी एंड द क्रिमिनल. उपयुक्त परिभाषाओं से यह बात स्पष्ट है कि केवल वे ही कार्य या व्यवहार अपराध माने जाएँगे जो किसी देश के प्रचलित कानूनों, नियमों एवं संविधान का उल्लंघन करते हों। अपराध की कानूनी अवधारणा का संबंध प्रमुखतः छह बातों से है। आओ इनके बारे में अध्ययन कर लें। अपराध किसी भी समाज में एक समय विशेष में प्रचलित कानूनों का उल्लंघन है। अपराध का निर्धारण न्यायालय करता है। अपराध में आपराधिक इरादा होना आवश्यक है, उसका इंटेंशन क्राइम का होना चाहिए, क्रिमिनल इंटेंशन होना चाहिए। अपराध करने का विचार ही अपराध नहीं है, वरन इसमें व्यक्ति द्वारा कानून विरोधी व्यवहार प्रकट करना भी आवश्यक है।
अपराध का संबंध दंड से होता है। अपराध का संबंध सामूहिक हित एवं कल्याण से भी है। जो कार्य समूह कल्याण को ठेस पहुंचाएं, राज्य को ठेस पहुंचाएं, वह कानूनन अपराध घोषित किए जाते हैं। तो प्यारे विद्यार्थियों, ये अपराध के बारे में आपकी एक समझ बनाने का प्रयास किया गया था। आप लोगों को अपराध की अवधारणा के बारे में प्रारंभिक ज्ञान हो गया होगा, मैं ये उम्मीद करता हूँ। Thanks to all of you.